हलेओ मूवी एचस वेलकम बैक टू आर चानल तो आज हम एक्स्प्लेइन करने वाले हैं पॉकिमोन दे मूवी दे सीक्रिट्स ओफ दे जंगल मूवी शुरू करने से पहले अगर आप चानल पर नए हो तो चानल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन भी तबाह देना ताकि आपको हमारे चानल के लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के मूवी की शुरवात में हम एक जंगल में जारूद नाम के कुछ पॉकेमोन açıl को देखते हैं जो दूशे पॉकेमोनी के खाने के बिनाम जुडो ठाए जुडो å से ख prefnewतारा को एक लता मुझत चुडो को और श्मम्षाण उसका फादर समझकर उसके साथ खेनने लगता है पर जूडो को उस बच्चे में कोई इंटरस्ट नहीं था इसलिए वो वहाँ से वापस जंगल के अंदर जाने लगता है लेकिन वो बच्चा जूडो का पीछा नहीं छोड़ता इसलिए जूडो उस बच्चे को अपने कभीर में ले आता है जहां उसके कभीले वाले उस बच्चे को अपने साथ रखने से मना कर देती है क्योंकि उन्हें डर था कि ये इनसानी बच्चा बड़ा होकर जंगल और इसकी जादूई चीज़ों के लिए खत्रा बन सकता है लेकिन जूडो उन बागी कभीले वालों की मना क जहां एक दिन जूडो को जंगल में एक बंद पड़ी सीक्रेट लैब मिलती है जिसके अंदर जाने पर जूडो को पता चलता है कि लैब में काम कर रहे साइंटिस्ट और कोई नहीं बल्कि उस बच्चे के पेरेंट्स ही थे लेकिन अब बहुत डूडने के बाद भी जो लैब में पड़े एक कपड़े को अपने गले में सकाफ की तरह पहन लेता है क्योंकि उस बच्चे को कपड़ा बहुत पसंद आया था और वो उसे छोड़ी नहीं रहा था अब दीरे दीरे समय बीकता जाता है और वो बच्चा भी अब बड़ा हो जाता है जिसका नाम जुड़ को को रखता है साथ ही जुड़ो ने उस बच्चे को अपने जैसा ही फुर्तीला बना दिया था और को को की दोस्ती जंगल के बाकी पोकी मॉन से भी हो गई थी इसके बाद सीन चेंज होता है और हम एश को देखते हैं जो उस जंगल के पास वले शहर में आया था क क्योंकि वो जंगल में रह रहे कुछ पोकी मॉन्स को पकरना चाता था पर बहुत कोशिश करने के बाद भी वो उसे पकर नहीं पाता साथ ही एश को जंगल में गूमते गूमते नदी के पास कुछ लोग दिखते हैं जो उस नदी के पानी से कुछ रिसर्च कर रहे थे दू कि बाकि जारूट पोकेमों उनका सारा खाना खा गए थी उसी समय कोको को एक आइडिया आता है और वह जुडों से कहता है कि हमें इन फलों के बीच से और पेड़ उकाने चाहिए ताकि किसी को भी खाने की कभी ना हो तो ये सुनकर जुडों कोको से एक फल का बीच लेकर उस पर एक पोकेमों आकर कोको को बताता है कि नदी के पास तो कोकेमों आपस में लड़ रहे हैं तो कोको उन दोनों का जगड़ा सुनचाने के लिए वहाँ चला जाता है पर वो दोनों कोकेमों कोको की बात भी नहीं मानते और उसे भी दूर फैक्ट देती हैं साथ ही उन दोन उनकी सारी जोट ठीक हो जाती है लेकिन तभी वहां जारूट की कबीले का एक पोकेमॉन आ जाता है जो आते ही कोको पर हमला कर दीता है क्योंकि उसके अकॉर्डिंग ये जादूई पानी और जंगल की बाकी चीजे जारूट कबीले की है और इस पर इनसानी बच्चे का कोई हक trash नहीं है अब वह जारूट पोकेमॉन बहुत टाकत वर होने की वज़़े से कोको पर भारी पड़ने लगता है पर तभी वहां जूड़ो आ जाता है और उस दूसरे जारूट पोकेमॉन को हराकर पोको के साथ वहां से च्चालत चाता है लेकिन उसकी वज़े से कोको बह गेड की डालियों की सहारे से जाने लगए लेकिन अचानक से उसकी सामने एक बहुद बड़ा पई आ जाता है और ध्यानना हूने की वजह से कोओ उसे टकर और ऊबंवे हूश जाता है और नदी में गिर जाता है पर तभी वहां और आश सह आता है जो इसे वहां बचा कर एक हॉस्पिटल में ले जाता है लेकिन जब कोको को होश आता है तो पहली बार जंगल से बाहर आकर एक इंसानी चहरा देखने की वज़े से कोको डर कर वहां से भागने लगता है और भागते भागते कोको एक सड़क पर आ जाता है जहां उससे एक गाड़ी टकराने ही वाली थी तभी वहां एश आकर उसे फिर से बचा लेता है आगे एश कोको से दोस्ती करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता है तो कोको भी अपना हाथ एश से मिला लेता है और उसे ऐसा लगने लगता है कि वो भी एक इनसान ही है इसके बाद एश कोको को शहर गुमान की आवाज आती है जो एक ड्रीनेज पाइप से निकलने के लिए मदद मांग रहाता क्योंकि वो पोकेमोन गलती से उसके अंदर गेर गया था अब आवाज को सुनकर कोको उस तरफ बढ़ने लगता है और बड़ी मेहनत करके उस पोकेमोन को ड्रीनेज पाइप से बाहर निका कर रही थी जो लोग ननी के पास रिसर्च कर रहे थे आगे कोको वापिस से जंगल में जाने लगता है क्योंकि उसे जुडू की याद आ रही थी तो एश भी अपने पिकाचु के साथ उसके पीछे जाने लगता है पर थोड़ा आके जाने पर एश और पिकाचु जुडू से क्यों मिलती है ये सुनकर जुडू उन सब को उसी लाब में ले जाता है जहां पहुचकर जुडू कोको को बताता है कि कैसे वो उसे एक जड़ने के पास मिला था साथ ही उसके पैरेंट्स इस लाब में काम करते थे पर अब वो कहा है उसे ये नहीं पता अब ये बताते जुडो थोड़ा सा emotional हो जाता है और कोको से ये कहकर वहां से चला जाता है कि भले ही वो उसका असली फादर ना हो पर उसने उसे अपने असली बेटे जैसे ही पाल पोस कर बढ़ा किया है ये सुनकर कोको भी थोड़ा emotional हो जाता है इसके बाद scene change होता है और हम team rocket को देखते हैं जो नदी के पास कुछ experiment कर रहे थे और वहां जाकर team rocket computers को hack करके उस lab का सारा data एक hard drive में भढ़ लेते हैं क्यूंकि वो उस data को किसी और को बेचना चाहते थे पर जैसे ही वो लोग वहां से जाने लगते हैं तभी वहां एक Pokemon आ जाता है जो उस drive को निगल कर उड़ते हुए व बताता है कि वो भी अपने फागर को ढूंड रहा है साथ ही एश कोको को उसके पेरेंट्स को ढूंडने की हिम्मत भी देता है जिसकी वजह से कोको एश के साथ उस lab को अच्छे से देखने लगता है जहां बहुत ढूरने पर एश को वहां एक कार्ट पड़ा मिलता है जिसक उसी तरफ जूडो कोको के बारे में याद कर रहा था जिसे डर था कि कहीं अपने असली पेरेंट्स को ढूंडते हुए कोको को कुछ हो ना चाहे पर तभी वहां जारूट कभीले के सबसे ओल जारूट आ जाते हैं और जूडो को समझाते हैं कि तुम्हें चिंदा नहीं कर करनी चाहिए कोको को कुछ नहीं होगा अगली सुबह एस कोको के साथ उसी लैब में आज आता है जहां उन दोनों को एक डॉक्टर मिलते हैं जो उनको बताते हैं कि कोको के पेरेंट्स हमारे ग्रूप के ही साइंटिस्ट थे जिन्होंने जरंगल में एक हीलिंग लेकी हुआ है के वो टॉक्टर कोको के गले का एक नेकलेस स्कैन कर नहीं है जिसे स्कैन करने पर उसे पता सुधाता है कि वह useful जंगल में तो को ख़ VC कहता है कि तुम हमें ले चलो लेकिन ये दे कर कोको को लगता है किस्ट डॉक्टर गलत आदुंए और उसके इराने ठीक नहीं इसलिए कोको वापिस से जंगल जाने लगता है पर उस डॉक्टर ने कोको की शरीर पर एक ट्राकर लगा दिया था जिसकी मदद से वो उसका पीछा करते हुए उसके पास पहुंच जाता है और एक बड़े से रोबोर्ट की मदद से कोको को पकड़ लेता है ये देखकर आश कोको को बचाने की कोशिश करता है और वो पिकाजो की मदद लेकर इसमें काम्याब भी हो जाता है पर तब ही डॉक्टर की कुछ रोबोर्ट स्पाइडर्स वहां आकर उन दोनों को जाल में लपेट कर एक गाड़ी में डाल देते हैं इसकी बार डॉक्टर तेजी से उस रोबोर्ट और अपने कुछ साथियों के साथ उस हीलिंग लेक तक पहुँच जाता है और वहां बहुच कर डॉक्टर उस लेक का एनरजी सोर्स ढूडने लगता है तो डॉक्टर की साथी उसे बताते हैं कि इस लेक के बीच एक पेड़ है जिसके अंदर इस लेक का एनरजी सोर्स है ये सुनकर डॉक्टर वहां लगे एक पेड़ को तोडने की कोशिश करता है ताकि वो उस एनरजी सोर्स को चुरा सके अब ये देखकर जारूर पॉक्टर को रोकने की कोशिश करता है पर रोबोट के जादा ताकतवर होने की व आश और कोको हीलिंग लेक की तरफ निकल जाते हैं और यहां टीम रॉकेट फिर से उस लैप के डेटा बेस को चेक करने लगती है जहां उन्हें पता चलता है कि डॉक्टर बहुत जादा बुरा आदमी है जिसके इरादे बिलकुल गलत हैं इस तरफ आश और कोको वहां पहु टेक्ट करने के लिए बाकी सब को को और सब का साथ देने के लिए तयार हो जाते हैं इसके बाद वो सब उस जखमी जारूट को वहीं चोड़कर डॉक्टर से लड़ने के लिए निकल जाते हैं पर वो सबी जारूट मिलकर भी उस रोबोट की ताकत का सामना नहीं कर पा रह थे क्योंकि उस रोबोट के ऊपर एक शीड़ लगी हुई थी जिसे तोड़ना बहुत जादा मुश्किल था इसलिए जंगल के बाकी पोकीमॉन के साथ जुडो भी वहां आ जाता है जिसकी ताकते अब बहुत बढ़ गई थी फिर जुडो उस रोबोट पर अटाक करने लगत देका है इसी 20 डाक्टर सो चीडे को बताता है कि उसी ने उसके पेट 40 को खतम कर दी है क्यूकि वह उस झाड़ को उस हीलिंग वाटर को हुश्र के लिए य hinaड़ना चाहता था पर जुडो पर आतब प Cow No के पेर पेरेंट इसके पर नहीं मान रहे जोट लग गई तो कोगो जुडो को लेकर हीलिंग लेक के अंदर जाता है पर हीलिंग लेक अपकाम नहीं कर रही थी क्योंकि डॉक्टर ने चादूई पेड़ को नस्ट कर दिया था अब इसकी वज़े से कोगो बहुत दुखी होने लगता है तब ही उसके अंदर से बहुत जादा एनर्जी निकलने लगती है क्योंकि जन्रल ने कोको को रोता देख अपनी एनर्जी का कुछ पार्ट को को दे दिया था अब इसकी वज़े से जुडो और लेक दोनों ठीक हो जाते हैं उसी तरफ डॉक्टर के साथी उसके बुरे इलादों के बारे में जान गए थे इसलिए वो आश को उस रोबोट के एक वीक पॉइंट के बारे में बताते हैं तो आश पिकाचु को उस पॉइंट पर अटैक करने को कहता है लेकिन वो रोबोट उसे वहां तक पहुचने नहीं दे रहा था तो बाकी सारे पोकिमॉन पिकाचु की मदद करती है और पिकाच उसे भागने नहीं देता और उसे पकड़ लीता है आगे कोको आश और बाकी पोकेमॉन जंगल को पहले जैसा करने में मदद करती हैं इसकी बाद आश कोको कुबाई बोलकर उसे कहता है कि उसे अब एक नई जर्णी के लिए निकलना है इसलिए उसे अब यहां से जाना होगा यह सुनकर कोको भी जूडो से आश की ही तरह एक नई सफर जाने की रिक्वेस्ट करता है क्यूंकि वो भी नई लोगो और पोकेमॉन से मिलना चाहता था जिस पर जूडो पहले तो उसे मना करता है लेकिन कोको की जादा मनाने पर वो मान जाता है और कोको आश की ही तरह से अच्छा लगा कमेंट करें के जरूर बताएं और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना ना भूलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई